अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अब टीडीएस काटने वाले मालिकों को एक बड़ी राहत। 24 क्यू की समय सीमा 31 मई 2019 से बढ़ाकर 30 जून 2019 कर दी गई है। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड CBDT ने इससे पहले 12 अप्रैल 2019 को टैक्स की सूचना के माध्यम से टीडीएस दाखिल करने के लिए फॉर्म 24 क्यू में संशोधन के लिए अधिसूचित किया था। इसके बाद फॉर्म दाखिल करने के लिए फाइल सत्यापन उपयोगिता एफ वी यू चौबीस क्यू को एन एस डी एल द्वारा इक्कीस मई 2019 को अपडेट किया गया था। टीडीएस की समय पर फाइलिंग में कटौतीकर्ताओं की वास्तविक कठिनाई का निवारण करने के लिए अपने प्रारूप के संशोधन के कारण फॉर्म 24 क्यू में विवरण और इसके ऑनलाइन फाइलिंग के लिए फाइल सत्यापन उपयोगिता के परिणाम स्वरूप अद्यतन CBDT ने निम्नलिखित का आदेश दिया है। एक, वित्त वर्ष 2018 से 19 के लिए फॉर्म 24 क्यू में टीडीएस स्टेटमेंट फाइल करने की नियत तारीख को 31 मई 2019 से 30 जून 2019 तक बढ़ा दिया गया है। दो, वित्त वर्ष 2018 से 19 के लिए फॉर्म 16 में टीडीएस प्रमाण पत्र जारी करने की नियत तारीख 15 जून 2019 से बढ़ाकर 10 जुलाई 2019 कर दी गई है।